स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Maths with Ravilogy में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त रवि। आज हम कक्षा 8 विज्ञान के तीसरे चैप्टर की क्वेश्चन आंसर करेंगे और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि कौन से क्वेश्चन आपके लिए बोर्ड के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। आपका चैप्टर का नाम है संश्लेषित रेशे और प्लास्टिक। तो पहला सवाल है आपका कि कुछ रेशे संश्लेषित क्यों कहलाते हैं? तो इसका आंसर लिखेंगे कि जो रेशे मानव निर्मित होते हैं उन्हें हम संश्लेषित रेशे कहते हैं, क्योंकि प्राकृतिक तो है नहीं है, मानव ने बनाए हैं, तो ये लिखेंगे आप। फिर है कि सही उत्तर का चयन कीजिए, आपको राइट और रॉन्ग लगाना है कि एक रेयन एक सुगंध संश्लेषित रेशा नहीं है क्योंकि लुगदी से प्राप्त किया जाता है। आपका तीसरा सवाल है कि उचित शब्दों का प्रयोग करते हुए रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है आपको। तो पहला है कि संश्लेषित रेशे तो क्या लिखेंगे, मानव निर्मित होते हैं, है ना, अथवा कृत्रिम रेशे भी कहलाते हैं ना, मानव निर्मित होते हैं या अथवा कृत्रिम रेशे भी कहलाते हैं। फिर लिखेंगे कि संश्लेषित रेशे कच्चे माल से संश्लेषित किए जाते हैं जो क्या संश्लेषण कहलाता है, ठीक है। फिर गए वाला है कि संश्लेषित रेशे की भांति प्लास्टिक भी एक क्या है, बहुलक है। बहुलक माना बहुत सारी चीज़ों से मिलकर बना हुआ एक तरीके से एक जटिल। फिर नेक्स्ट चौथा पढ़ेंगे, नाइलॉन रेशों से निर्मित दो वस्तुओं के नाम बताइए जो नाइलॉन रेशे से प्रबलता दर्शाती है। तो लिखेंगे कि नाइलॉन रेशों का प्रयोग चट्टानों पर चढ़ने हेतु रस्सों का निर्माण में किया जाता है। नाइलॉन एक नाइलॉन का जो तार होता है वो इस्पात के तार से भी अधिक मजबूत होता है, ठीक है, ये चीज़ आप लिखेंगे। और नाइलॉन के आजकल तो गांव में भी रस्से वगैरह आने लग गए हैं। पांचवा क्वेश्चन है, खाद्य पदार्थों का संचयन करते करते करने हेतु प्लास्टिक पात्रों के उपयोग के तीन प्रमुख लाभ बताइए। यानी कि प्लास्टिक का उपयोग कहाँ कहाँ अच्छे से हो रहा है, तो इसका कारण उनका हल्का होना है ना, क्यों हो रहा है, तो उनका हल्का होना, कम कीमत होना उनकी और अच्छा सामर्थ्य होना, इसलिए इनका ज़्यादा उपयोग हो रहा है। प्लास्टिक का उपयोग यानी कि आप बाल्टी का उपयोग भी करते हैं, मग का उपयोग करते हैं, जीवन में प्लास्टिक का उपयोग तो करते ही हैं, तो उनके बारे में आपको लिखना है। नेक्स्ट है कि थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के मध्य अंतर को स्पष्ट कीजिए, है ना। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग के बारे में क्या करना है, बीच में एक तरीके से लाइन बना लेनी है। थर्मोप्लास्टिक के बारे में इधर लिखना है और थर्मोसेटिंग के बारे में इधर लिखना है, ठीक है, इस प्रकार से आप लिखेंगे। जो थर्मोप्लास्टिक होता है वो विकृत हो जाता है और सरलतापूर्वक मुड़ जाता है, तो यह थर्मोप्लास्टिक कहलाता है। पॉलीथीन और पीवीसी जो पाइप आते हैं उसके, वो थर्मोप्लास्टिक के कुछ उदाहरण हैं, है ना, जिन्हें एक बार सांचे में ढाल दिया जाता है तो उन्हें उष्मा देकर नरम नहीं किया जा सकता वापस, और ये थर्मोसेटिंग प्लास्टिक कहलाते हैं। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक यानी कि जो नरम नहीं होती है। उदाहरण के लिए बेकेलाइट हो गया और मेलामाइन हो गया। अब और बेकेलाइट उष्मा और विद्युत का कुचालक होता है, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे। सातों सवाल पढ़ेंगे, समझाइए कि थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के से निम्नलिखित जो पदार्थ हैं वो बनाए जाते हैं, तो क्यों बनाए जाते हैं, ढेंगची के हत्ते और थर्मोप्लास्टिक से कौन कौन से पदार्थ बनाए जाते हैं, ये क्वेश्चन है। और विद्युत प्लग और स्विच बोर्ड आदि बनाए जाते हैं, तो इसमें क्या कि करंट वगैरह फ्लो नहीं होता है, इसलिए ये बनाए जाते हैं। तो पहले के बारे में लिखेंगे कि यह बिजली के स्विच विभिन्न बर्तनों के हत्ते आदि बनाने में काम में लिया जाता है। मेलामाइन एक बहुत बहुउपयोगी पदार्थ है, यह आग का प्रतिजैविक है तथा अन्य प्लास्टिक की अपेक्षा उष्मा को सहने की जो इसकी क्षमता वो सबसे अधिक है।
नवा सवाल पढ़ेंगे कि राणा गर्मियों के लिए कमीज खरीदना चाहता है, उसे सूती कमीज खरीदनी चाहिए या संश्लेषित, कारण सहित आपको बताना है। तो राणा गर्मियों के लिए कमीज खरीदना चाहता है तो उसे सूती की खरीदनी चाहिए क्योंकि यह ठंडी रहेगी, और संश्लेषित रेशे से बने कमीज खरीदना, संश्लेषित रेशों से बने कमीज में ठंडक रहेगी और जो कि सूती वस्त्र में गर्मी रहती है, सूती वस्त्र की तुलना में वो सस्ते हो सकते हैं, लेकिन हमें वो नहीं खरीदने चाहिए। दसवां सवाल है, उदाहरण देकर प्रदर्शित कीजिए कि प्लास्टिक की प्रकृति असंसारक होती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट लगा लेंगे। और इसमें लिखेंगे आप कि पदार्थ जो प्राकृतिक प्रक्रिया जैसे जीवाणु की क्रिया द्वारा अपघटित हो जाता है जैव निम्नीकरण कहलाता है। पदार्थ जो प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा सरलता से विघटित नहीं होते उन्हें जैव अनिम्नीकरण कहते हैं, यानी कि जो विघटित नहीं हो रहे हैं। ग्यारहवां सवाल है आपका कि क्या दांत साफ करने के जो ब्रश का हैंडल है ना वो एक पदार्थ एक ही पदार्थ के बनाने चाहिए है ना, तो उत्तर देना है। तो दांत साफ करने वाला हैंडल जो शुक्र होता है एक ही पदार्थ के नहीं बनाने चाहिए, क्योंकि दोनों ही वस्तुओं का उपयोग भिन्न भिन्न तरीके से किया जाता है, अतः दोनों ही वस्तुओं को बनाने के लिए जो पदार्थ काम में लिया जाता है वो उनका गुणधर्म अलग अलग होता है, इसलिए हमें अलग अलग पदार्थ का उपयोग किया जाना चाहिए। बारह सवाल है कि जहाँ तक संभव हो प्लास्टिक के उपयोग से बचिए, इस कथन पर आप क्या सलाह देंगे? तो प्लास्टिक का प्लास्टिक द्वारा उत्पन्न अपशिष्ट पदार्थ पर्यावरण हितैषी नहीं है, पर्यावरण को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और इसको जलाने पर विषैली गैसें उत्पन्न होती है और भूमि पर डाल देने से इसमें अपशिष्ट पदार्थ बन जाता है जो बहुत सालों बाद भी वो विघटित नहीं होता है और वो वैसा का वैसे ही पड़ा रहता है, इसलिए जैसे प्लास्टिक की थैलियाँ वगैरह हो गए, तो इसमें इसलिए हमें प्लास्टिक पदार्थों का जो कम से कम उपयोग करना चाहिए। नेक्स्ट है आपका कॉलम ए को कॉलम बी से मिलाना है। तो पॉलीएस्टर को मिलाओगे आप कपड़े से आसानी से बल बल नहीं पड़ते है ना, है ना, इससे मिलाओगे। टेप टेफलॉन को मिलाओगे चिपकने वाली भोजन बना, बना बनाने के पात्रों के निर्माण में उपयोग किया जाता है इसका, है ना। पैरा और रेयन का उपयोग करेंगे लुगदी का उपयोग तैयार कर पैराशूट बनाने में, मोजा बनाने में, ना। नायलॉन का प्रयोग करेंगे पैराशूट बनाने वाली में, और रेयन का काश लुगदी तैयार करने में करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा इसको ढंग से देख लेंगे, मैं इसको मिटा देता हूँ और इनकी एरो को ढंग से आप देख लेंगे। चौदहवां संश्लेषित रेशे का औद्योगिक निर्माण वास्तव में वनों के संरक्षण में सहायक हो रहा है, टिप्पणी लिखनी है आपको। तो संश्लेषित रेशा का औद्योगिक निर्माण वास्तव में वनों के संरक्षण में सहायक हो रहा है क्योंकि प्राकृतिक रेशे पेड़ पौधों से एवं अन्य उपयोगी सामग्रियां पेड़ों से बनती हैं और लकड़ियों से भी बनाई जाती हैं, जिससे अत्यधिक पेड़ काटे जाते हैं, वनों को हानि भी पहुंचती है इसलिए। लेकिन इसके बजाय प्लास्टिक बहुलक व संश्लेषित रेशों का अत्यधिक उपयोग होने के कारण पेड़ पौधों और वनों की कटाई पर रोक थोड़ी सी लगी है। अतः यह कहा जा सकता है कि संश्लेषित रेशा का उपयोग औद्योगिक जो वन होते हैं उनको बचाने में एक तरीके से सहायक हो रहा है। पंद्रहवां सवाल है आपका कि यह प्रदर्शित करने हेतु एक क्रियाकलाप का वर्णन कीजिए कि थर्मोप्लास्टिक विद्युत का कुचालक होता है। तो कुछ प्लास्टिक ऐसे होते हैं जिन्हें एक बार सांचे में ढाल दिया जाता है तो उष्मा देकर गर्म किया जा, जा सकता है, तो ये थर्मोप्लास्टिक कहलाते हैं। ये दो उदाहरण बेकेलाइट और मेलेमाइन, दो उदाहरण हो गए आपके सामने, ठीक है, जो उष्मा विद्युत के बहुत ज़्यादा कुचालक हैं। यह बिजली के स्विच बनाने में, विभिन्न बर्तनों के हत्थे बनाने में आदि में इनका प्रयोग किया जाता है। मेलामाइन एक बहुत उपयोगी है, बहु उपयोगी है। यह आग का प्रतिजैविक है, इसलिए जो आग के अंदर जो चीज़ें होती है जो जले नहीं उस प्रकार के जो बर्तन होते हैं उनके हत्थे बनाने में इनका उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा होता है।
तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी आपको? वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, है ना, और चैनल पर नए हैं तो क्या करना है, आपको सब्सक्राइब करना है, ठीक है, सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में और इसी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए। जय हिंद।